ओके, तो सबसे ज़रूरी चीज़ होती है हमारे लिए जब हम you know AIIMS crack करके आ रहे होते हैं तो दो साल पढ़ के आते हैं तो मन में सिर्फ पढ़ाई पढ़ाई होती है है ना। तो जो सबसे पहली चीज़ होती है कि हम चाहते हैं कि भाई कॉलेज में पढ़ाई अच्छी होती हो, है ना, टीचर्स बहुत अच्छे होते हों और बाकी सारी चीज़ें, मतलब बेसिकली हमारा फोकस पढ़ाई पे होता है। तो इस वीडियो में हम एकेडमिक्स की बात करते हैं कि AIIMS DELHI का एकेडमिक्स ऐसा है। तो अगर मैं रेटिंग की बात करूँ तो वही आई थिंक ये आउटलुक मैगजीन का ही है, उसने AIIMS DELHI को रेटिंग दिया है 195.1 एंड CMC Vellore जो कि सेकंड नंबर पे है उसको दिया 172 और ये रेटिंग है 200 में से, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि फर्स्ट और सेकंड में कितना डिफरेंस है। अब ये सारा डिफरेंस क्यों है ये मैं बताता हूँ कि देखो टीचर्स का अगर आप देखोगे ना तो इंडिया में सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि स्टूडेंट टू टीचर रेशियो इतना ज़्यादा बिगड़ा हुआ है ना, इतना ज़्यादा कि टीचर्स बहुत कम है। लेकिन अगर आप AIIMS की बात करोगे तो ज़रूरत जितने टीचर्स की उससे बहुत ज़्यादा टीचर्स हैं, तो पर्सनल अटेंशन काफ़ी ज़्यादा मिलता है, है ना। ऑलमोस्ट एक स्टूडेंट पे एक टीचर होते हैं या फिर शायद ज़्यादा ही हो, ठीक है। तो प्रोफेसर्स एकदम बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल, एक्सेलेंट, आप जितने भी अच्छे वर्ड्स बोलो उनके लिए कम है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे प्रोफेसर्स आपको पढ़ा रहे होंगे और जो कि इंटरनेशनल बुक्स के ऑथर्स होंगे। अगर आप देखोगे तो एक पैथोलॉजी की बुक आती है, इंटरनेशनल बुक है, उसको सारी दुनिया में लोग पढ़ते हैं, रॉबिन्स पैथोलॉजी बोलते हैं। तो उसके जो सीनियर मोस्ट एडिटर हैं वो एम्सोनियन है, ठीक है। तो बहुत सारे प्रोफेसर्स ऐसे हैं जो कि बुक्स के राइटर्स हैं या फिर बहुत सारे बहुत अच्छे अच्छे रिसर्चर्स हैं, बहुत सारे इंटरनेशनल कमिटीज़ के एडवाइज़र्स हैं और सारे के सारे बहुत अच्छे टीचर्स हैं, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, ओके। तो अगर मैं हर एक उसके डिपार्टमेंट की बात करूं, जैसे मैंने फर्स्ट ईयर अभी यही पढ़ा है तो मैं फर्स्ट ईयर आपको अच्छे से डिस्क्राइब कर सकता हूँ। तो अगर हम डिपार्टमेंट की बात करेंगे एनाटमी में, तो एनाटमी में क्या होता है, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, ऐसा कहते हैं कि कैडेवर सबसे अच्छा टीचर होता है। कैडेवर मतलब होता है वो डेड बॉडी जिसका कि आप डिसेक्शन कर रहे होते हो, है ना। तो ऐसा कहते हैं कि कैडेवर सबसे अच्छा टीचर होता है। तो क्योंकि AIIMS की स्ट्रेंथ बहुत कम होती है, है ना, हमारे बैच में seventy two plus five, seventy seven लोग हैं, ठीक है। हमारे से जो जूनियर बैच है उसमें 107 लोग हैं। तो इतने कम लोग होने के कारण रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा होते हैं और कम लोगों में डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, है ना। तो ज़्यादा ज़्यादा मिलता है सबको। तो एक टेबल पे एक कैडेवर होता है और एक टेबल पे हमारे टाइम पे आठ लोग थे, ठीक है। और उन आठ लोगों में चार टीचर्स होते थे, उसमें से एक एसआर होते हैं मतलब सीनियर रेजिडेंट, दो जूनियर रेजिडेंट होते हैं और एक असिस्टेंट प्रोफेसर होते हैं जो कि बीच बीच में आते रहते हैं। तो चार टीचर आठ स्टूडेंट्स पे होंगे।
ये एकदम पर्सनल अटेंशन, डिसेक्शन हॉल में जब डिसेक्शन चल रहा है उस टाइम पर ये चार लोग आपके साथ रहेंगे, फिर लेक्चर अलग होते हैं। तो ये देखो मैं बताता हूँ ये मल्टीपल टाइम्स कैसे पढ़ाते हैं कि एनाटमी ऐसी चीज़ है ना कि बहुत ज़्यादा रटने वाली चीज़ होती है। मतलब मेरा सबसे गंदा सब्जेक्ट लगता है मुझे एनाटमी सबसे ज़्यादा, लेकिन फिर भी जब मैंने फर्स्ट प्रॉफ के मार्क्स देखे तो मेरे एनाटमी एनाटमी में ही सबसे अच्छे मार्क्स आए। तो ऐसा क्यों है कि ऐसा इसलिए क्योंकि वो लोग इतने बार पढ़ाते हैं ना, इतने बार पढ़ाते हैं कि दिमाग में अपने आप बैठ जाता है कि सबसे पहले तो आप वो लेक्चर में पढ़ाएंगे, है ना। तो सबसे पहले लेक्चर हुआ, लेक्चर में पढ़ा दिया। उसके बाद जब आप डिसेक्शन हॉल में जाओगे तो उसमें ब्रीफिंग होगी और ऐसे ही डेमो टाइप के होंगे, डेमो देंगे, ब्रीफिंग होगी, जो क्लास में पढ़ाया था वो सारा का सारा रिवाइज करा देंगे आपको, जो सीनियर रेजिडेंट होंगे, जूनियर रेजिडेंट होंगे, वो सब। फिर उसके बाद डिसेक्शन होगा, तो डिसेक्शन के टाइम पर आप हर चीज़ लाइव देख रहे होते हो, आप खुद उसको क्लियर आउट कर रहे होते हो और आप खुद कर रहे होते हो ना। तो कम स्टूडेंट्स होने का फ़ायदा ये है कि सबको डिसेक्शन का मौका मिलता है, और अगर आप डिसेक्शन नहीं करते हो तो आप एनाटमी नहीं सीखते हो। तो डिसेक्शन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो डिसेक्शन के टाइम पर सीख लेते हैं फिर। और फिर क्या, फिर उसके बाद डिसेक्शन के बाद क्या कि हमारा जो डिसेक्शन हॉल है उसमें बहुत सारे टीवी स्क्रीन्स लगे हुए हैं। तो डिसेक्शन ख़त्म होने के बाद जो एक एस आर डेमो देते हैं तो उन टीवी स्क्रीन पे वो सारा चल रहा होता है। तो एक वो बार, तो मतलब चार बार हम पढ़ चुके हैं ना। और ये होता है एक दिन में, ठीक है, एक दिन में ये सारा हो जाता है कि सुबह सुबह क्लास होगी, फिर डी एच होगा, फिर ये सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो ये सब कुछ एक टॉपिक को पहली बार में चार बार पढ़ाया जाता है, ठीक है। उसके बाद फिर एग्जाम्स के पहले रिविजन्स होते हैं बहुत सारे। तो इतनी बार पढ़ाते हैं, इतनी बार पढ़ाते हैं कि चीज़ें अपने आप दिमाग में बैठ जाती हैं। तो एनाटमी का डिपार्टमेंट इसलिए बहुत अच्छा हो जाता है। उसके बाद अगर मैं फिजियोलॉजी की बात करूँ तो इसके प्रोफेसर्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। डॉक्टर रत्ना शर्मा मैम है, तो वो सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ाती हैं, मतलब इतना ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ाती हैं कि सर्कुलेटरी सिस्टम में सारे के सारे लोग एकदम you know top class हो जाते हैं। और बाकी बहुत सारे प्रोफेसर्स हैं, जरियाल सर हैं और बहुत सारे प्रोफेसर, सारे बहुत औसम हैं। और AIIMS की जो खास बात है, जो फिजियोलॉजी में खास है, वो ये है कि AIIMS में एनिमल एक्सपेरिमेंट्स होते हैं। एनिमल एक्सपेरिमेंट में मेनली फ्रॉग ही आता है, फ्रॉग आता है और एक इंटेस्टाइन होती है, रैबिट की इंटेस्टाइन। तो एनिमल एक्सपेरिमेंट्स सिर्फ AIIMS में होते हैं, बाकी किसी भी कॉलेज में नहीं होते। तो एक ये आपको स्पेशलिटी मिल जाती है। और बाकी जो ग्रुप्स का डिवीजन होता है वो ऐसा होता है कि बारह बारह लोगों के ग्रुप होते हैं और उन ग्रुप को भी और बांट देते हैं, तीन ग्रुप में और बांट देते हैं, तो चार चार लोगों का एक ग्रुप होता है। तो उन चार स्टूडेंट्स के ग्रुप में एक दो टीचर्स होते हैं, वो आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, तो पर्सनली आप उनसे हर इंटरेक्शन कर सकते हो, सब कुछ सारे क्वेश्चन सारे डाउट्स पूछ सकते हो, है ना। और सारी चीज़ें परफॉर्म करने को मिलती हैं, सारी टेक्नोलॉजी है जितने भी, जैसे कि एक काइमोग्राफ होता है, है ना। तो जो फ्रॉग के एक्सपेरिमेंट जो होते हैं उनको पुराने टाइम में उस पर करना होता था, लेकिन अब सारा डिजिटाइज हो गया है, तो डिजिटल हो गया है, तो काफ़ी आसान हो गया। तो काफ़ी सारी नई नई टेक्नोलॉजी भी फिजियोलॉजी लैब में है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। उसके बाद अगर मैं बायोकेमिस्ट्री की बात करूँगा तो फर्स्ट ईयर का सबसे बेस्ट डिपार्टमेंट होता है बायोलॉजी, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं।
मतलब इम्यूनोलॉजी भी बायोकेमिस्ट्री के पार्ट होता है तो बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाते हैं। इम्यूनोलॉजी कल्पना लूथरा मैम पढ़ाती हैं, जैसे हम लोग को पढ़ाया था। तो वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा पढ़ाती हैं, वो बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं रिसर्च में और बहुत ही अच्छी टीचर हैं वो। और ऐसे ही बहुत सारे टीचर्स बहुत ज़्यादा अच्छा पढ़ाते हैं बायोकेमिस्ट्री के फील्ड में, ओके। और इसके जो एस आर्स होते हैं वो वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो जो प्रैक्टिकल्स होते हैं तो प्रैक्टिकल्स भी काफ़ी अच्छे से कराते हैं, सारे के सारे प्रैक्टिकल्स कराते हैं और एक्सपेरिमेंट सब के सब कराते हैं, ऐसा ऐसा नहीं है कि कुछ मिस करा दें, सब कुछ कराते हैं। और एस आर्स का जो इम्पोर्टेंस होती है वो होती है पी बी एल में, ये होता है प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग। तो जैसे कि हम अगर पढ़ते हैं ग्लाइकोजन का चैप्टर पढ़ा, तो ग्लाइकोजन स्टोरेज डिसऑर्डर्स होते हैं बहुत सारे। तो अगर आप ऐसे बैठोगे कि ग्लाइकोजन स्टोरेज डिसऑर्डर, ओके, ये डिसऑर्डर ए, इसके सिम्टम्स ये, इसका ट्रीटमेंट ये, इसका ये, इसका ये, अगर आप ऐसे रटने बैठोगे कभी याद नहीं कर पाओगे। तो यहाँ कैसे कराते हैं कि आपको क्वेश्चन मिलते हैं, केस मिलता है, केस देते हैं वो, और उस केस में आपको उससे ही सीखना होता है, उसमें सब कुछ दिया रहता है, पेशेंट क्या हो रहा है, केस का सारी हिस्ट्री दी होती है, फिर उससे ही सीखना होता है, उस केस पे डिस्कशन होता है सारा, फिर जो एस आर होंगे वो आपको सारा एक्सप्लेन करते हैं और सारी बातें बताते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा आसानी से ये सारे डिसऑर्डर्स समझ आने लगते हैं, ठीक है। फिर अगर मैं बात करूँ रिसर्च की, तो रिसर्च तो बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंसिव है कि जब AIIMS इस्टेब्लिश हुआ था ना, तो उस टाइम पर AIIMS के तीन मेन मोटिव्स के थे, एकेडमिक्स मतलब टीचिंग, रिसर्च और लास्ट वाला पेशेंट केयर। तो रिसर्च काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंसिवली होती है AIIMS में, बहुत ही ज़्यादा होती है। जैसे अभी अभी एक बहुत छोटा सा वेंटिलेटर बनाया हुआ है यहाँ पर, न्यूरो न्यूरोलॉजी के एक प्रोफेसर हैं, उन्होंने एक रोबोटिक्स के प्रोफेसर के साथ मिलके एक बहुत छोटा सा वेंटिलेटर बनाया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी रिसर्च है वो, और बहुत ही सारी रिसर्च होती है, बहुत हर एक डिपार्टमेंट में बहुत एक्सटेंसिव रिसर्च होती है। तो अगर आपको रिसर्च की डिटेल ले, लेनी है तो प्लीज़ आप AIIMS की वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, ओके। फिर इसके बाद अगर मैं लाइब्रेरी की बात करूँ तो देखो लाइब्रेरी का काम कब आता है, हर एक हर एक एग्ज़ाम के पहले, क्योंकि सबसे अच्छी पढ़ाई तो लाइब्रेरी में होती है। तो सब लोग एग्ज़ाम के एक हफ़्ते पहले लाइब्रेरी जाना शुरू कर देते हैं, एक हफ़्ते अच्छे से पढ़ाई करते हैं लाइब्रेरी में बैठ के, तो लाइब्रेरी पास करा देती है। लाइब्रेरी में इतनी सारी बुक्स हैं, प्रिंटेड बुक्स ले देख लो आप, या फिर ऑनलाइन बुक्स भी बहुत सारी हैं, बहुत सारी जर्नल्स होती हैं, इंटरनेशनल जर्नल्स होती हैं, बहुत महंगी महंगी होती हैं, तो उनको सब्सक्राइब कर रखा है, उनको आप ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हो लॉग इन करके, या यहाँ पर हार्ड कॉपी भी होती है। हमेशा ट्वेंटी फोर सेवन लाइब्रेरी खुली होती है, दो तीन डिफरेंट टाइप की है, एक में टेम्परेचर थोड़ा कम होता है, है ना, एक में थोड़ा सा ज़्यादा होता है, एक में थोड़ा सा और ज़्यादा होता है। एक रीडिंग एरिया अलग से ही है, वहाँ पर आपको कुछ कंप्यूटर्स हैं इंटरनेट कनेक्शन के साथ, वो ले सकते हो, सारा लाइब्रेरी में वाईफाई है, है ना, और रीडिंग एरिया एकदम सेपरेट है, वहाँ पर एकदम शांति से बैठ के आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ऑनलाइन भी आपको ऑनलाइन का भी लाइब्रेरी से भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। और अगर आपको कुछ ऐसी बुक्स हैं, ऐसी कोई बुक चाहिए जो कि लाइब्रेरी में नहीं मिल रही है, तो वो बुक सारी बगल में ही पास में ही एक एन एम एल है, एन एम एल है, ठीक है, एक एनएलएम होती है वो यूएस में है, एक एनएमएल है वो इंडिया में है, नेशनल मेडिकल लाइब्रेरी, ये इंडिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी है। तो इसमें सारी की सारी बुक्स मिल जाती हैं, वहाँ जाके आप बुक्स लेके आ सकते हो, पढ़ भी सकते हो, है ना। अब बात कर लेते हैं एग्ज़ाम्स की, सबसे गंदा चीज़, है ना। तो अगर आप मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज को देख लो या फिर किसी भी मेडिकल कॉलेज को देख लो, उनका क्या होता है, बेचारे हमेशा बोलते हैं जब भी उनको कॉल करो कि भाई कैसा है यार, एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, भाई कैसा है यार, पेपर आ रहे हैं, पेपर आ रहे हैं, पेपर। उनकी ज़िंदगी में हमेशा पेपर ही चलते रहते हैं। क्यों? क्योंकि हर वीक में पेपर होते हैं उनके। जब भी कोई टॉपिक खत्म होता है, कोई भी चैप्टर खत्म होता है, पेपर हो जाते हैं, चैप्टर खत्म हो जाता है, पेपर हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा होता है कि आप पढ़ लेते हो उसके लिए, लेकिन you know इसमें क्या होता है कि आप कोई एक्स्ट्रा करिकुलर चीज़ें नहीं कर पाते अच्छे से, बहुत ज़्यादा हिंड्रेंस आता है। अगर आप रिसर्च कर रहे हो या अगर आप फोटोग्राफी सीख रहे हो, आप क्रिकेट सीख रहे हो, आप कुछ और कर रहे हो, तो इससे बहुत ज़्यादा हिंड्रेंस आता है कि एग्ज़ाम एग्ज़ाम बार बार आते रहते हैं। तो लेकिन AIIMS में ऐसा कुछ नहीं होता। तीन तीन महीने में एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे छः महीने का एक सेमेस्टर होता है तो सेमेस्टर के बीच में एग्ज़ाम्स होते हैं, सेमेस्टर के लास्ट में एग्ज़ाम्स होते हैं, ठीक है। तो तीन तीन महीने में एग्ज़ाम्स होते हैं और ये सिलसिला चलता है फिफ्थ सेम तक, ठीक है। मतलब ढाई साल तक ये सिलसिला चलता रहता है कि mid sem end sem mid sem end sem mid sem end sem mid sem end sem, ऐसा चलता रहता है। और फिफ्थ सेम के बाद कोई एग्जाम्स नहीं होते। Six seventh eighth ninth sem में कोई एग्जाम नहीं होता, नाइन्थ सेम के बाद फाइनल एग्जाम्स होते हैं। और ये बहुत अच्छी बात है कि अब बाकी सारे कॉलेजेस में चार प्रोफेशनल एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। प्रोफेशनल एग्जाम्स मतलब होता है फाइनल एग्जाम की तरह होते हैं वो। तो पहले प्रोफेशनल एग्जाम्स होते हैं सेकेंड सेम के बाद, मतलब फर्स्ट ईयर के बाद। दूसरे प्रोफेशनल एग्जाम सेम से होते हैं फिफ्थ सेम के बाद, मतलब डेढ़ साल के बाद। और जो थर्ड प्रोफेशनल एग्जाम होता है वो होता है एकदम लास्ट में। और बाकी कॉलेज में क्या होता है कि जो थर्ड प्रोफेशनल एग्जाम होता है वो दो पार्ट्स में बांट दिया जाता है, ठीक है। तो उनका क्या होता है बेचारों का कि दो पार्ट्स में बट गया है ना, तो फिफ्थ सेम के बाद एग्जाम है, सेवन सेम के बाद फिर एग्जाम हो जाएंगे और नाइन्थ सेम के बाद फिर एग्जाम हो जाएंगे। तो जो U S M L E होता है, U S M L E होता है, ये यू एस ए का पी जी का एंट्रेंस टेस्ट होता है, आप ऐसा कह सकते हो, ठीक है। तो वो जनरली लोग प्रेफर करते हैं सेवन सेम में देना। तो उसके लिए आपको फर्स्ट प्रॉफ और सेकंड प्रॉफ दोनों पढ़ने होते हैं अच्छे से। तो अगर आपके खुद के कॉलेज के एग्ज़ाम आ जाएंगे जिसमें कि सिक्स्थ और सेवन्थ सेम का आएगा, तो आपको कहाँ से टाइम मिलेगा पुराना पढ़ने को? तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है वो। तो सिर्फ ये जो चीज़ है जो मुझे लगता है इसके कारण ना AIIMS के बहुत ज़्यादा, AIIMS का बहुत ही ज़्यादा दबदबा रहता है U S M L E के एग्जामिनेशन में। अगर आप पीजी की बात करोगे ना, AIIMS पीजी की, तो उसमें बाकी सारे कॉलेजेस के लोग ज़्यादा बेटर करते हैं एम्सोनियन से, लेकिन U S M L E में एम्सोनियन सबसे ज़्यादा अच्छा करते हैं, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम्स का है, काफ़ी आसानी से एग्ज़ाम्स गुजर जाते हैं क्योंकि आपको हर चीज़ जो बुक्स में दी हुई है हर चीज़ नहीं पढ़नी होती है, सीनियर्स काफ़ी ज़्यादा हेल्प करते हैं, तो काफ़ी आसानी से सब कुछ हो जाता है, ठीक है। तो ओवरऑल एकेडमिक्स बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, आप हम बिल्कुल एंजॉय करेंगे क्योंकि हम एंजॉय करते हैं। बुक्स आपको कॉलेज से नहीं मिलती हैं, खुद ले लेनी होती है। तो सारी सारी स्टैंडर्ड बुक्स यूज़ करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर, जो मोस्टली इंटरनेशनल ऑथर्स ही होते हैं, कोई लोकल या नेशनल ऑथर्स मोस्टली यूज़ नहीं करते। अगर यूज़ करते भी हैं तो वो सेकेंडरी बुक होती है। जो प्राइमरी बुक्स लोग यूज़ करते हैं सारी, तो वो सारे इंटरनेशनल ऑथर्स की होती हैं, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी नॉलेज होती है उनसे। बाकी प्रोफेसर्स तो अपनी जो उनकी जो रेफरेंसेस होती हैं वो तो सारी इंटरनेशनल एकदम टॉप टॉप लेवल की जो बुक्स होती हैं वही होती हैं। तो ओवरऑल एकेडमिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाता है। प्रोफेसर्स टीचर्स अपनी पूरी कोशिश करते हैं पढ़ाने की और स्टूडेंट्स भी कर लेते हैं कोशिश पढ़ने की, है ना। Okay, thank you.